EVM को सुप्रीम कोड की कलीन चिट मिलने की खबर हो या भारत में हो रहे दुन्या के सबसे खर्चीले चुनावों की खबर हो आप में से कई लोगों को ये खबरें WhatsApp पर मिली होंगी और कई लोगों ने ये खबरें WhatsApp पर शेयर भी की होंगी लेकिन हो सकता है कि आने वाले वक्त में आप ऐसा ना कर पाएं क्योंकि हो सकता है कि भारत में WhatsApp अपनी services बंद कर दें दरसल आज दिली हाई कोट में WhatsApp ने कहा है कि अगर उसे भारत में अपने users के messages की जानकारी सरकार को देने के लिए मजबूर किया गया तो वो भारत से चला जाएगा ये सुनते ही आपको भी टेंशन जरूर हुई होगी क्योंकि हम सब रोज WhatsApp में message करते रहते हैं भारत में 50 करोड से ज्यादा WhatsApp users हैं इसलिए ये खबर 50 करोड लोगों को आज बिलकुल भी miss नहीं करनी चाहिए सबसे पहले आपको बताते हैं कि WhatsApp भारत में अपना बूरिया विस्तर समेटनी की बात क्यों कर रहा है ये समझने के लिए आपको सबसे पहले भारत सरकार और WhatsApp के बीच चल रहे विवाद के बारे में बताते हैं भारत में वश 2021 में Information Technology नियम बने जिनके तहट Social Media Platform और Messaging Apps को यूजर्स की चाट स्ट्रेस करने और किसी मेसेज के पहले सेंडर यानि जिसने सबसे पहले मेसेज किया है उसकी पहचान करने की बात कही गई है लेकिन WhatsApp कह रहा है कि IT नियम 2021 यूजर्स की गोपनियता और प्राइविसी को कमजोर कर रहा है इसी को लेकर मिटा के दो बड़े प्लाटफॉर्म WhatsApp और Facebook ने नए संचोधित IT नियमों के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की थी जिसे सुप्रीम कोर्ट ने दिल्ली हाई कोर्ट में ट्रांस्वर कर दिया था अब हम आपको पॉइंट टू पॉइंट समझाते हैं कि आखिर इस मामले में सरकार और WhatsApp क्या कह रहे है सरकार कह रही है कि मेसेज कहां से किया गया है हम इसका पता लगाना चाहते है वैसे भी सुरक्षा के मद्दे नजर मेसेज को ट्रेस करने का कोई मेकैनिजम होना ही चाहे इस पर हाई कोर्ट में WhatsApp की तरफ से कहा गया कि IT नियम 2021 यूजर्स की गोपनियता को कमजोर कर रहा है मेसेज का इंक्रिप्शन खत्म हुआ तो WhatsApp का काम ही खत्म हो जाएगा सरकार ने कहा कि IT नियम 2021 लागू नहीं किया गया तो फर्जी मेसेज के सोर्स का पता नहीं चलेगा जिससे शांती सदभाव बिगड सकता है IT नियम 2021 को लेकर WhatsApp ने कहा कि हमें करोडों मेसेज को वर्षों तक स्टोर करना होगा और हमें नहीं पता कि किन मेसेज को सरकार मांगेगी सरकार सुरक्षा और नियमों की बात कह रही है और WhatsApp कह रहा है कि encryption खत्म हो गया तो यूजर्स की प्राइविसी और गोपनियता खत्म हो जाएगी यहाँ जिस end-to-end encryption की बात हो रही है वो end-to-end encryption क्या है अब बहुत कम शब्दों में आपको यह बताते है end-to-end encryption एक communication system है जिसमें मेसेज भेजने वाले और मेसेज रिसीव करने वाले के अलावा कोई और शामिल नहीं होता यहाँ तक कि कंपनी भी end-to-end encryption में यूजर्स के मेसेज नहीं देख सकती है इसके अलावा कोई सरकार या जाँच एजनसी भी दो लोगों के बीच हुए मेसेज को नहीं पढ़ सकती आज के समय में वाटसाप हम सब की जिन्दगी का हिस्सा बना हुआ है सुबा उठते ही हम सब वाटसाप मेसेज ही पढ़ते हैं इसमें वाटसाप को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए वाटसाप एक एं-to-end encryption platform है और इसलिए उनका कहना from a business standpoint शायद valid हो सकता है कि साब ऐसा हम encryption break नहीं कर सकते लेकिन जब आप भारत के परिवेश में बात करते हैं तब आपको समझना होगा कि अगर आप भारतिये citizens नागरिकों के हातों में जो devices हैं, communication devices हैं, phones हैं वहाँ पर आपकी सिवाईं उपलगता हैं तो कहीं न कहीं आपको भारती कानून के अधीन होना पड़ेगा आप इसको लेकर बहुत सारे platforms को दिक्कत है कि साथ इसे काम करेंगे तो हम दंदा नहीं कर सकते लेकिन उन्हें समझना होगा कि कहीं न कहीं ये जो provisions IT rules में बनाए गए हैं वो इसलिए बनाए गए हैं ताकि कहीं न कहीं भारत की प्रभुता अखंडता या सुरक्षा को नकरत्मकुप से प्रभावित न किया जा सके सुबा, दोपहर, शाम, रात, हर वक्त WhatsApp मेसेज आते और जाते रहते हैं एक बार फोन में WhatsApp डाउनलोड किया और धड़ा-धड मेसेज भेजने शुरू वीडियो भेजना हो या फोटो WhatsApp का ही ज्यादतर लोग इस्तमाल करते हैं WhatsApp को वर्ष 2009 में अमेरिका में बनाया गया था आज दुनिया भर में 224 करोड से ज्यादा WhatsApp के मंथली यूजर्स हैं भारत में WhatsApp वर्ष 2010 में आया था आज भारत में 50 करोड से ज्यादा WhatsApp यूजर्स एक दिन में 100 करोड से ज्यादा मेसेज भेजते हैं दुनिया भर के करोडों लोग जिस WhatsApp पर अपना पूरा दिन बिताते हैं मेसेज में निजी तस्वीरों और संदेशों से लेकर देश दुनिया की खबरों तक ना जाने क्या-क्या शेयर करते हैं वही WhatsApp अपनी कमाई कैसे करता है वही WhatsApp अपने कामकाज के लिए कैसे पैसे जुटाता है वैसे किसी भी फ्री आप की कमाई के तीन जरिये होते हैं दरसल पहला आप डाउनलोड दूसरा WhatsApp for Business तीसरा Targeted Advertising इन तीन तरीकों से कमाई की जाती है वर्ष 2018 में मेटा ने WhatsApp for Business नाम का एक नया अप शुरू किया था WhatsApp for Business में कमपनी बड़े-बड़े कमपनियों को मेसेज भेजने और विज्यापन के लिए चार्ज करती है इसी तरह Targeted Advertising के जरिये मेटा अपने दूसरे प्लाटफॉर्म जैसे Facebook और Instagram के जरिये पैसा कमाता है दिल्ली High Court में जो बहस हुई वही बहस आज दुनिया के कई देशों में चल रही है हर देश में सरकार और सुरक्षा एजेंसियों का तर्क है कि उन्हें आतंकवाद से लड़ने Child Pornography को रोकने और Fake News से लड़ने के लिए Messaging Services के Encryption को तोड़ने का रास्ता चाहिए दूसरी तरफ Messaging Services का कहना है कि ऐसा करके वो अपने करोडो यूजर्स की Privacy के साथ समझोता नहीं कर सकती WhatsApp ऐसे कानूनों के विरुद Britain, Brazil और Europe के कई दूसरे देशों में भी कोड में केस लड़ रहा है फिशले वर्ष ब्रिटिन में भी WhatsApp ने यही धमकी दी थी कि अगर उसे Encryption शेयर करने के लिए मजबूर किया गया तो वो ब्रिटिन छोड़ देगा जबकि वर्ष 2015 में व्रजील की कोड ने एक ड्रग केस में Encryption शेयर नहीं करने पर बैन लगा दिया था हलाकि कुछ दिन बाद इसे हटा लिया गया था एक तरफ यूजर्स की प्राइवसी का सवाल है और दूसरी तरफ करोडों लोगों की सुरक्षा का सवाल है इसलिए ये कोई आसान बहस नहीं है Tech Companies को भी चाहिए कि वो कोई नया समधा निकाले जिससे आम यूजर्स की प्राइवसी भी बरकरा रहे और लोगों की सुरक्षा के साथ समझोता भी ना भारत सरकार और WhatsApp के बीच अगर बात नहीं बनती है तो इससे आपके और WhatsApp के बीच ब्रेक अप हो सकता है